हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO Reno 5 Pro के privacy password for app lock के बारे में। सो, मैं आप लोगों को बता दूंगा इसकी ऐप लॉक में काफ़ी कुछ अपडेट्स के बाद यहाँ पे चेंजेस कर दिए गए हैं, जो कि पहले अलग टाइप का सेटअप हुआ करता था, बट हाँ अभी भी लगभग सिमिलर सेटअप है, बट हाँ थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंजेस कर दिए गए, जिसके बारे में आप लोग इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। देखिए आप लोग को मैं बता दूं कि गाइस यहाँ पे अगर आप लोग सेटिंग ओपन करते हैं अपने फ़ोन में एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऐप लॉक का ऑप्शन मिलता है, प्राइवेसी प्रोटेक्शन पे, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आप लोगों ने इसको आज तक ओपन नहीं किया तो आप लोग जो है यहाँ पे इंटर कर लेना है और अपना पासवर्ड क्रिएट कर देना है। जो भी पासवर्ड आप लोग क्रिएट करते हैं कभी कृपया उसको नोट करके रख लेना है, क्योंकि अगर आप लोग भूलते हैं तो आप लोग को आगे चल के प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। एंड फेस लॉक और फिंगरप्रिंट लॉक ऐड करके भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो निश्चिंत रहिएगा। सबसे पहले आप लोग अपना नंबर वाला पासकोड डाल दीजिएगा, ये हमने डाल दिया यहाँ पे। ये सब एप्लीकेशन यहाँ पे आ जाती है। जो भी एप्लीकेशन पे लॉक लगाना चाहते हैं आप लोग उसमें काफ़ी आसान तरीके से लगा सकते हैं। ये हर एक एप्लीकेशन में लॉक लगा सकते हैं, आप लोग के डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन रहे या फिर अलग से एप्लीकेशन डाउनलोड करें, सभी में आप लोग लॉक लगा सकते हैं। टिक करके आप लोग उसको लॉक कर सकते हैं। थोड़ा पे क्लिक करेंगे, सेटिंग यहाँ पे जाती है। यहाँ पे आप लोग पासवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। पुराना वाला पासवर्ड डालिए, उसके बाद नया वाला पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आप लोग को फिंगरप्रिंट लॉक यूज़ करना है ऐप लॉक में अनलॉक करने के लिए ऐप्स, तो यहाँ पे आप लोग उसको यूज़ कर सकते हैं। फेस लॉक यूज़ करना है, फेस लॉक भी यूज़ कर सकते हैं, डिपेंड करता है आप लोग के ऊपर। एंड अगर आप लोग को इस ऑफ लॉक को ऑफ करना है, आप लोग यहाँ से ऑफ भी कर सकते हैं। पासवर्ड चेंज करने के लिए मैं आप लोग को बता दूँ, यहाँ पे अपना पुराना पासवर्ड डालिए, पासवर्ड ऑफ भी कर सकते हैं, पासवर्ड चेंज भी कर सकते हैं। सिक्योरिटी जो क्वेश्चन रहता है आप लोग उसको चेंज कर सकते हैं, रिकवरी ईमेल डाल सकते हैं। ये सब चीज़ें और भी रिकवरी की मेथड्स रहते हैं। अगर आप लोग कभी कभार होता है ना कि हम पासवर्ड भूल जाते हैं तो ये सब चीज़ें काम आती है, तो ये सब चीज़ें भी आप लोग डाल सकते हैं, डिपेंड करता है आप लोग के ऊपर, क्योंकि ये सब चीज़ें रिकवरी के टाइम काम आ जाती है। क्योंकि मुझे पता है कि भाई काफ़ी बार क्या होता है ना कि कई सारे यूज़र्स जो है अपना पासवर्ड भूल जाते हैं, तो आप लोग को प्रॉब्लम जाती है और इस टॉप इस टाइप की प्रॉब्लम काफ़ी मुश्किल से सॉल्व होती है। तो ये मैं आप लोग बता दूं कि रिकवरी के लिए काफ़ी अच्छा चीज़ आप लोग को यहाँ पे मिल जाता है। एंड जो आप लोग को ऐप लॉक में फीचर्स प्रोवाइड की जाते हैं प्राइवेसी पासवर्ड के, वो सभी मैंने आप लोग को एक्सप्लेन यहाँ पे कर दिया है। एंड मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छे फीचर्स मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। सो आप लोग को कैसे फीचर लगे कमेंट्स बताइएगा। एंड फिलहाल वीडियो में इतना ही, उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.